वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन में ऑल को प्रेस कर दीजिए। नमस्कार, ट्रेन्स एंड ट्रैवल में आपका इज्जत नगर से बहुत बहुत स्वागत है। ये डीजल शेड में जाने वाला ट्रैक है, जिसको कि अब आप ऊपर यहाँ पर देख सकते हैं वायरिंग कर ली गई है, इलेक्ट्रीफाइड हो गया है ये ट्रैक। इज्जत नगर में जो हमारा डीजल लोको शेड है, भविष्य में यहाँ पर विद्युत लोको की मेंटेनेंस होगी और जब पूरा ही रेलखंड जितने भी यहाँ पर इज्जत नगर मंडल में है धीरे धीरे करके इलेक्ट्रीफाइड हो जाएंगे, तो डीजल जो शेड है अभी हमारा वर्तमान में, यहाँ पर आने वाले समय में जितने भी विद्युत लोको हैं, चाहे वो डब्ल्यू ए जी सीरीज़ हो या डब्ल्यू ए पी सीरीज़ के आएँ, उनका रख रखाव, उनकी मेंटेनेंस यहाँ पर की जाएगी, जिसके चलते ये सिंगल लाइन जो डीजल शेड जाती है इज्जत नगर में हमारे, उसका रेल इलेक्ट्रिफिकेशन का कार्य करने का जो है कार्य किया गया यहाँ पर। और जिसमें अब वायरिंग का काम आप देख सकते हैं, जो डीजल शेड वाली हमारी लाइन है उस पर वायरिंग का काम पूरा हो गया है। और वीडियो के आगे अगले हिस्से में अभी हम आपको जो डेमो शेड की तरफ ट्रैक जाता है, जिस पर ब्रैकेट्स वगैरह लग गए, उस पर अभी वायरिंग की जानी बाकी है, क्योंकि भविष्य में यहाँ पर मेमू ट्रेन्स की भी मेंटेनेंस होगी। जब लोकल ट्रेन्स में मेमू ट्रेन्स चलाई जाएंगी आने वाले समय में। हाइट गेज देखिए लगा लिए गए हैं यहाँ पर, इस कारण से क्योंकि जो ऊपर हमारा तार है ये, इसमें पच्चीस हज़ार वोल्ट का करंट प्रवाहित होगा, तो कोई वाहन इसकी चपेट में ना आ जाए यहाँ से निकलते समय। तो लेवल क्रॉसिंग के ऊपर यहाँ पर हाइट गेज लगा लिया गया है। ये आप देख सकते हैं यहाँ पर ये वीडियो भेजा है अनमोल ने कि किस प्रकार से रेल इलेक्ट्रिफिकेशन के कार्यों को यहाँ पर पूरा किया गया है। ये आप देख सकते हैं यहाँ पर वायरिंग फाइनल कर ली गई है, जैसा आप वीडियो में देख सकते हैं, क्योंकि भविष्य में जितनी भी ट्रेन्स इज्जत नगर मंडल में चलेंगी रेल इलेक्ट्रिफिकेशन के बाद, वो सभी विद्युत लोकों से चलाई जाएंगी। तो इस कारण से यहाँ पर जितने भी वर्कशॉप्स हैं और शेड हैं, हमारा लोको शेड हो या हमारा जो डेमो का शेड है, जो ट्रैक्स जाते हैं सीबीगंज की दिशा में भी, वो भी वो सब इलेक्ट्रिक ट्रैक्शन के अंतर्गत सब पर वायरिंग हो रही है। और अर्थिंग का काम यहाँ पर देखिए जो किया गया है, कंप्लीट कर लिया गया है।
तो ये एक झलक आपको हम दिखा रहे हैं कि जो इज्जत नगर के अंदर हमारे डीजल शेड के अंदर ट्रैक जाएगी, उस पर तार लगाने का काम जो है वो यहाँ पर पूरा कर लिया गया है। देखिए वायरिंग यहाँ पर कंप्लीट हो गई है। ये आप देख सकते हैं कि किस प्रकार से रेल इलेक्ट्रिफिकेशन के कार्यों को यहाँ पर पूरा किया गया है। और ये हमारा डेमू शेड वाला ट्रैक है जिस पर अभी आप देख रहे हैं ऊपर यहाँ पर सिंगल तार एक लगा हुआ है और ब्रैकेट्स लग गए हैं, लेकिन अभी इन ब्रैकेट्स के अंदर प्रॉपर वायरिंग होनी बाकी है, जिसको कि जल्दी ही करने की उम्मीद है यहाँ पर कि कार्यों को मार्च तक मुझे लगता है इसी वित्तीय वर्ष में पूरा करने का लक्ष्य होगा। इसी फाइनेंशियल ईयर में 31 मार्च तक ये भी वायरिंग जो है डेमू शेड वाली मुझे लगता है पूरी कर ली जाएगी। कार्य तेज़ी से चल रहे हैं इज्जत नगर मंडल में, जिसके बाद यहाँ पर जो तमाम सारी मेंटेनेंस होगी आने वाले समय में मेमू ट्रेन्स की और विद्युत लोकों की, वो आराम से आसानी के साथ यहाँ पर की जा सकेगी। देखिए ब्रैकेट्स लगे हुए हैं दूर तक, जहाँ तक आपकी निगाह जा रही होगी। देखिए ओ एच ई मास्ट इरेक्ट हैं, 90 डिग्री पर सबसेट हैं और ब्रैकेट्स लगाने का काम यहाँ पर इनमें कर लिया गया है। ये डेमू शेड की तरफ ट्रैक जाएगा और इसमें अभी वायरिंग जो है होनी बाकी है। इज्जत नगर मंडल में जितने भी हमारे ट्रैक हैं धीरे धीरे सब इलेक्ट्रीफाइड हो रहे हैं। काठगोदाम सेक्शन पर भी कार्य तेज़ी से चल रहा है, जो कि लालकुआं जंक्शन तक पहुंच गया है। वहां पर कार्य चल रहे हैं। काठगोदाम की स्थिति भी हमने आपको दिखाई, उस रेलखंड का हाल, और जल्द ही आपको काशीपुर, बाजपुर, लालकुआं रेलखंड का भी हम आपको डिटेल्ड अपडेट देने की कोशिश करेंगे। तो ये था एक छोटा सा अपडेट इज्जत नगर से।